इसरो ने देश के तीसरे moon mission चंद्रयान 3 में तब बड़ी सफलता हासिल की जब चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उसकी सफलतापूर्वक लैंडिंग करवाई। ऐसा करके इसरो ने कमाल कर दिया। इसके बाद चौदह दिनों तक चांद पर चंद्रयान 3 के विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर ने कई महत्वपूर्ण डेटा इकट्ठे किए। इन डेटा के नतीजों से दुनिया भर के वैज्ञानिक आश्चर्यचकित रह गए हैं। अमेरिकी research professor Jeffrey Gillis Davis ने एक आर्टिकल में चंद्रयान 3 से जुड़ी तमाम उपलब्धियों के बारे में विस्तार से बात की है। स्पेस डॉट कॉम पर लिखे आर्टिकल में कहा गया है कि चंद्रयान 3 के डेटा से पता चला है कि चांद की मिट्टी में लोहा, टाइटेनियम, एल्यूमीनियम और कैल्शियम जैसे अपेक्षित तत्व शामिल हैं। सल्फर का मिलना आश्चर्य कर देने वाला है। वे लिखते हैं, मेरे जैसे ग्रह वैज्ञानिकों को पता है कि चांद के चट्टानों और मिट्टी में सल्फर मौजूद है, लेकिन केवल बहुत कम। इन नए डेटा से पता चलता है कि अनुमान से अधिक सल्फर सांद्रता हो सकती है। प्रज्ञान के पास दो उपकरण हैं जो मिट्टी का विश्लेषण करते हैं, एक अल्फा कण एक्स-रे स्पेक्ट्रोमीटर और एक लेजर प्रेरित ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोमीटर या शॉर्ट में एलआईबीएस। इन दोनों उपकरणों ने लैंडिंग स्थल के पास की मिट्टी में सल्फर को मापा है। वैज्ञानिक का दावा है कि चंद्रमा की मिट्टी में मौजूद सल्फर एक दिन अंतरिक्ष यात्रियों को जमीन से दूर रहने में मदद कर सकता है, जिससे ये माप विज्ञान का एक उदाहरण बन जाएगा जो अन्वेषण को सक्षम बनाता है। चंद्रमा की सतह पर दो मुख्य प्रकार की चट्टानें हैं, गहरी ज्वालामुखीय चट्टान और चमकीली उच्च भूमि चट्टान। पृथ्वी पर प्रयोगशालाओं में चंद्रमा की चट्टान और मिट्टी की संरचना को मापन वाले वैज्ञानिकों ने पाया है कि गहरे ज्वालामुखीय मैदानों की सामग्रियों में चमकीले उच्च भूमि वाले पदार्थों की तुलना में अधिक सल्फर होता है। सल्फर मुख्यतः ज्वालामुखीय गतिविधि से आता है। चंद्रमा की गहराई में मौजूद चट्टानों में सल्फर होता है और जब ये चट्टानें पिघलती हैं तो सल्फर मैग्मा का हिस्सा बन जाता है। जब पिघली हुई चट्टान सतह के करीब आती है तो मैग्मा में मौजूद अधिकांश सल्फर एक गैस बन जाता है जो वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ निकलता है। कुछ सल्फर मैग्मा में रहता है और ठंडा होने के बाद चट्टान के भीतर ही बना रहता है। यह प्रक्रिया बताती है कि सल्फर मुख्य रूप ऐप पर पढ़ें चंद्रमा की काली ज्वालामुखीय चट्टानों से क्यों जुड़ा हुआ है। चंद्रयान 3 द्वारा चांद की मिट्टी में सल्फर की खोज इस तरह की पहली घटना है। हालांकि डेटा कैलिब्रेशन पूरा होने तक सल्फर की सटीक मात्रा निर्धारित नहीं की जा सकती। प्रज्ञान पर एलआईबीए उपकरण द्वारा एकत्र किए गए अनकैलिब्रेटेड डेटा से पता चलता है कि ध्रुवों के पास चंद्रमा की उच्च भूमि मिट्टी में भूमध्य रेखा से उच्च भूमि मिट्टी की तुलना में अधिक सल्फर सांद्रता हो सकती है और संभवतः गहरे ज्वालामुखीय मिट्टी से भी अधिक हो सकती है।
दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो में दी गई जानकारी आप तक पहुंच सके और इसरो के वैज्ञानिकों की मेहनत और प्रयास के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय इसरो जरूर लिखें।
दोस्तों, 2008 में भारत के पहले चंद्र मिशन चंद्रयान 1 ने परिक्रमा करते हुए सबसे पहले चंद्रमा पर पानी मौजूद होने के साक्ष्यों का पता लगाया था।
करीब चौदह वर्षों से चंद्रमा की परिक्रमा कर रहे अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा के अंतरिक्ष यान लूनर रिकॉनिसेंस ऑर्बिटर ने भी स्थायी रूप से छाया वाले कुछ बड़े क्रेटर्स, गड्ढों में वाटर आइस यानी पानी की बर्फ का पता लगाया है। इसके अलावा विभिन्न देशों के चंद्र मिशनों से चंद्रमा से लाई गई सामग्री का विश्लेषण कर ऊर्जा, खनिज और धातुओं के वहां मौजूद होने की संभावना जताई जाती रही है। विशेषज्ञ मानते हैं कि अगर चंद्रमा पर मौजूद पानी या खनिजों और धातुओं तक इंसान की पहुंच आसान हुई तो उनका इस्तेमाल भविष्य में मानवता के लिए बेहद उपयोगी साबित होगा।